So dear students, dosage form factors जो कि absorption को इफेक्ट करते हैं वो हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। इसके पहले अभी हमने देखे कि एब्जॉर्ब शरीर में मेडिसिन के absorption में जितने फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं उन सारे क्रिटिकल फैक्टर्स को हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किया। लेकिन dosage form that is various types, solid orals, liquid orals, injectables, सभी के अपने अपने इंडिविजुअल फार्मास्यूटिक्स रिलेटेड फैक्टर्स होते हैं जो कि absorption को इफेक्ट करते हैं। So let's check the nature and type of dosage form which affects the absorption. जब कभी भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट विभाग जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनी में जब कोई दवा यानी मॉलिक्यूल डिस्कवर होता है, जैसे फॉर example आज से सदियों साल पहले पैरासिटामोल नामक एक दवा को खोजा गया, उसी प्रकार आइबुप्रोफेन को खोजा गया, फिर अभी अभी आज की डेट में लाखों ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें कि थेरापेटिक इफेक्ट की ताकत है जो कि मार्केट में बिक रहे हैं। तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में डिस्कवर होने के बाद फिर वो फॉर्मुलेशन एंड डेवलपमेंट में जाता है, जहां पर ये तय होता है कि मार्केट में ये मॉलिक्यूल किस रूप में जाएगा। मतलब ये कि टैबलेट फॉर्म में जाएगा, इंजेक्शन के फॉर्म में जाएगा, क्रीम के फॉर्म में जाएगा, सिरप के फॉर्म में जाएगा, किस फॉर्म में जाएगा ये तय होता है फॉर्मुलेशन एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में। और फॉर्मुलेशन एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के ऊपर इस समय पे सबसे बड़ी चुनौती होती है कि उन्हें पेशेंट की कंप्लायबिलिटी को देखते हुए सॉलिड ओरल्स में ही देना है। मतलब पहली जो प्राथमिकता होती है वो टैबलेट की होती है, लेकिन बायो अवेलेबिलिटी के दृष्टिकोण से सबसे इफेक्टिव होते हैं इंजेक्शंस यानी कि solution फॉर्म। तो यहाँ पर अगर अभी स्क्रीन के ऊपर आप जो देख रहे हैं उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्ट है वो है कि जनरल रूल बायोअवेलेबिलिटी के हिसाब से सबसे पहले solutions, then emulsion, suspension, capsule, tablet, enteric coated, इस तरीके से क्रमशः। मतलब बायोअवेलेबिलिटी मतलब सब शरीर में जाने के बाद सबसे पहला थेरापेटिक इफेक्ट solution ही देंगे, क्योंकि उन्हें एलिमेंट्री कैनाल यानी कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक को बाईपास कर दिया सीधे सीधे। मतलब जैसे कि गाड़ी हम अगर किसी शहर से गुजर रहे होते हैं तो एक बाईपास भी होता है और एक शहर के अंदर से जाता हुआ रास्ता होता है। शहर के अंदर से जाता हुआ रास्ता काफी कठिन होता है, बहुत ट्रैफिक मिलता है, समय भी लगता है और परेशानी भी होती है। वहीं बाईपास में आप आसानी से निकल जाते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर जो सॉलिड ओरल्स हैं या लिक्विड ओरल्स हैं उन्हें हम मुंह से खाते हैं, फिर वो पेट में जाते हैं, फिर उसके बाद पेट के जो अम्ल हैं वो सबका सामना होता है, फिर एब्जॉर्ब होते हैं, फिर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं और काफ़ी समय लग जाता है ब्लड में पहुंचने में। वहीं पर solution डायरेक्टली इंजेक्ट करके लिए जा सकते हैं। तो इस हिसाब से जो फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट के सामने चुनौती है कि उन्हें पेशेंट तो सबसे ज़्यादा पसंद टैबलेट करते हैं, लेकिन बायोअवेलेबिलिटी के दृष्टिकोण से solution नंबर वन पर है।
तो यहाँ पर हम जो फैक्टर्स अफेक्टिंग देख रहे हैं कि फैक्टर अफेक्टिंग ये कहने का मतलब कि जितने ज़्यादा क्रिटिकल स्टेप्स दवा को बनाने में बढ़ते जाएंगे उतने ज़्यादा फैक्टर जुड़ते जाएंगे बायोअवेलेबिलिटी को इफेक्ट करने में। जैसे कि टैबलेट है, उसको हमें मुंह से खाना है, उसमें बहुत तरह के सात स्टेप्स हैं जिससे वो टैबलेट बनती है। तो यहाँ पर ये जो है एक समस्या का विषय हो जाता है। किसी भी ड्रग के लिए, किसी भी dosage form के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है absorption in the blood, blood vessels, ताकि ब्लड में जब तक नहीं जाएगी तब तक साइट ऑफ एक्शन पर पहुंचने का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन इस स्क्रीन पर अभी आप जो देख रहे हैं वो एक स्कीमेटिक प्रेजेंटेशन है इस बात का कि एक्वस solution फॉर्म जब जी I T में आता है तो कौन से पॉसिबल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। जैसे एक्वस solution है तो it will take the precipitation, और जो कि suspension फॉर्म में फाइन पार्टिकल्स में जी I T में जमा हो सकता है। मतलब ये कि सॉलिड जो फॉर्म है, solution फॉर्म है, it can measure up to, it can lead to precipitation, जो कि हानिकारक है। एक्वा suspension के साथ भी यही प्रॉब्लम है, इमीडिएट dosage form के साथ भी यही प्रॉब्लम है। और इनका जो इशू है वो जी I T में प्रेजेंट जितने भी एसिड हैं, जो भी जी I T का स्टमक का एनवायरनमेंट है, उसका पी एच से रिएक्ट करने के बाद प्रेसिपिटेशन के रूप में बाय प्रोडक्ट ना बने, ये एक चैलेंजिंग सिचुएशन होती है फॉर्मुलेटर्स के सामने, क्योंकि स्टमक में हमारे आप सभी जानते हैं कि कितना स्ट्रॉन्ग एसिड मौजूद होता है, उससे और दवाएं भी रसायन है, उससे रिएक्ट कर सकती हैं, तो ये प्रॉब्लम भी आ सकती है। ये भी एक फैक्टर है जो कि dosage form से संबंधित है, और अगर absorption प्रॉपर नहीं है तो it can might lead to the intervening precipitation form. आप सभी ने अमूमन साधारण तौर पे दवाओं पे देखा होगा, उनकी जो पैकिंग होती है उसके ऊपर एक्सपायरी डेट लिखी रहती है। एक्सपायरी डेट का मतलब ये है कि एक पर्टिकुलर समय अवधि के बाद ड्रग आयनाइज फॉर्म में आ जाएगी और अपने निष्क्रिय अवस्था में पहुंच जाएगी और अब वो ग्रहण करने योग्य नहीं है, क्योंकि थेरापेटिक की जगह वो टॉक्सिक इफेक्ट देगी। तो ये जो एक्सपायरी डेट है ये shelf life के आधार पर तय होती है, जो कि आई सी एच गाइडलाइंस के हिसाब से तय होती है, जिसको product age and storage conditions के तहत भी एक फैक्टर माना गया है जो कि absorption को इफेक्ट कर सकते हैं। मतलब ये कहने का कि जैसे मान लीजिए सन दो हज़ार बीस में कोई अगर दवा बनी है और उसकी एक्सपायरी दो हज़ार तेईस है, तो नियर बाय दो हज़ार तेईस में आते आते उसमें बायोअवेलेबिलिटी के प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्योंकि समय के साथ साथ कुछ उसमें इफेक्ट चेंजेस आते हैं, जैसे प्रेसिपिटेट फॉर्म में आना, टैबलेट का हार्ड होना, पार्टिकल साइज में चेंज होना suspension के। ये सभी जानते हैं कि suspension में फ्लोक्यूलेशन और डीफ्लोक्यूलेशन एक बहुत बड़ी समस्या है।
तो कहीं ना कहीं ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है एजिंग की, क्योंकि ये भी एक चैलेंज है dosage form से संबंधित। कहने का मतलब ये कि अभी तक हमने जो फैक्टर्स देखे उसमें केमिकल फैक्टर्स एंड बहुत सारे जो फैक्टर्स हमने रिलेटेड टू पेशेंट हमने सब देखे, लेकिन dosage form से संबंधित एजिंग, उसके साथ ही साथ type of dosage form, nature of dosage form, ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जो कि बायोअवेलेबिलिटी और absorption को सीधे सीधे इफेक्ट करती है। सो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना कि dosage form से संबंधित ऐसे तीन कारण, that is nature, type and shelf life, जो कि बायोटिक इफेक्ट करते हैं। I hope you have this find this video the fruitful. If found fruitful, please like and share. Don't forget to subscribe the channel and pressing the bell icon. Thank you.